Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 31st of October 2021. तो गाइस आज है तारीख 31 अक्टूबर 2021 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन आप लोगों को मालूम होगा आज संडे है और संडे में हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर डिस्कस नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं, संडे में करते हैं हम लोग रिविजन। अब रिविजन कौन सा करेंगे, पिछले मंडे से लेकर कल के दिन तक, कल सैटरडे था तो पिछले मंडे से लेकर सैटरडे तक जितना भी हमने करंट अफेयर का डिस्कशन किया है उन सब का कंपाइलेशन हम लोग कवर करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में पूरे सप्ताह का रिवीजन मिलेगा जैसा हर संडे में आपको मिलता है। उसके बाद पूरे सप्ताह का करंट अफेयर का रिवीजन तो मिलेगा, उसके बाद जैसे ही यहाँ पर अक्टूबर का महीना खत्म होगा आपको पूरे मंथ का कंपाइलेशन भी मिल जाएगा, जैसे सितंबर के महीने का कंपाइलेशन आपको मिला है। ठीक है, तो बहुत सारा रिविजन भी डेली बेसिस पर होता रहता है और रिविजन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे प्रिपरेशन का, तो इस वजह से इसके ऊपर भी पूरा फोकस दिया जाता है। वीडियो को बहुत अच्छे से सुनते रहना क्योंकि आप लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं और मैंने क्वेश्चंस भी लगा रखे हैं। और क्या होगा, आपको वीडियो सुनने के बाद उन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहना है ताकि आप लोगों को चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो सकें और उसके बाद आप लोग इन चीज़ों को लंबे समय तक याद रख पाओ। तो गाइस बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और ये है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो, अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय the way दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ यार यहाँ तक पहुंच गए हो तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जैसा मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ वीडियो को फटाफट लाइक कर देना, एक सेकंड भी नहीं लगेगा और आप अपना सपोर्ट दिखा सकते हो। तो अगेन आज का भी आपके लिए टारगेट सेट कर रखा है वन के प्लस लाइक का, तो इतना आप लोग यहाँ पर मेरे लिए कर सकते हो। तो बढ़ते हैं आगे, डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। तो हमने पिछले मंडे मंडे में सबसे पहला आर्टिकल डिस्कस किया था नए क्वाड के बारे में। आपको मालूम होगा हाल ही में नया क्वाड का ग्रुप बन चुका है और वो क्वाड ग्रुप कौन कौन सा है, मतलब एक तरीके से उसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज हैं, उसके अंदर आपको चार कंट्रीज देखने को मिलेंगी, यूएस, इंडिया, यूएई और इसराइल। और इससे पहले हमारे पास एक और क्वाड ग्रुप है, उसके बारे में भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। उसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज हैं, उसके अंदर भी यूएस है, अगेन इंडिया है, देन उसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, देन जापान है। इसके बारे में आप लोगों को मालूम होगा। अब हम इस आर्टिकल में डिस्कस यही करेंगे जो ये नया वाला क्वाड ग्रुप है इसका क्या इंपॉर्टेंस है, भारत के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, प्लस यहाँ पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, ये सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे। Indian Express न्यूज़पेपर ने इस आर्टिकल को कवर किया था, सारे सोर्सेज भी आप लोग को नजर आते रहेंगे। तो इंडिया और यूएस की लोकेशन तो आप लोगों को मालूम ही है, लेकिन यूएई और साथ ही साथ इसराइल की लोकेशन भी दिखा देता हूं। तो यूएई की लोकेशन ये है, देन उसके बाद यहां पर आपको इसराइल की लोकेशन ये देखने को मिल जाएगी। तो आगे बढ़ते हैं, अब डिस्कशन करते हैं हम लोग ये जो नया ग्रुप बना है इसके पीछे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि यहाँ पर ये कारण बने हैं इस नए ग्रुप को बनाने के। तो फैक्टर्स बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। देखो इसको आखिरकार क्वाड क्यों बोला गया है, तो क्वाड इसलिए बोला गया है, क्वाड का मतलब होता है चार कोने वाला, एक तरीके से चार कॉर्नर वाला एक फिगर, ठीक है, जिसके चार कॉर्नर हो।
तो उस फिगर को हम लोग बोलते हैं क्वाड। तो इसी वजह से यहाँ पर इसके अंदर आपको चार कंट्रीज देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहला फैक्टर यह है अब्राहम अकॉर्ड। देखो हुआ क्या है ना, इसराइल एक ऐसी कंट्री है जहां पर इसको बहुत सारी countries as a countries recognise ही नहीं करती हैं, मतलब कि इसराइल को एक अलग से कंट्री मानती नहीं है बहुत सारी कंट्री, ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। बोला जाता है इसराइल ने सभी जगह पर कब्जा कर करके पूरा का पूरा इसराइल बसाया है, इस वजह से इसको एज अ कंट्री कोई रिकग्नाइज नहीं करता। लेकिन हुआ क्या है, यहाँ पर धीरे धीरे बहुत सारी कंट्रीज ने रिकग्नाइज करना चालू किया, जॉर्डन ने रिकग्नाइज किया। उसके बाद आप देख पाओगे हाल ही में क्या किया किसने, जो यूएई है उसने भी अब्राहम अकॉर्ड के थ्रू यहाँ पर क्या किया, इसराइल को एज अ कंट्री रिकग्नाइज किया। तो अब्राहम अकॉर्ड का हम लोग को ये रोल देखने को मिला, जहां पर यूएई ने क्या किया, इस अब्राहम अकॉर्ड के मामले से, इसके माध्यम से इसराइल के साथ जो अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस है उनको मेंटेन करे हैं। अब्राहम अकॉर्ड ये है, आप लोग देख पाओगे यहाँ पर बोला यह जाता है कि इसराइल के साथ जॉर्डन ने, साथ ही साथ इजिप्ट ने, देन उसके बाद यूएई ने, ये सारी कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगी जिन्होंने एक तरीके से इसराइल को एज अ कंट्री रिकग्नाइज किया है। अब क्या है, इसराइल को इंपॉर्टेंस मिलने लगा, तो इस वजह से इसराइल को इस ग्रुप के अंदर लाया गया। देन उसके बाद दूसरा एक मेन फोकस ये भी रहा है कि इस ग्रुप को बनाने की ये ज़रूरत थी, टर्की का आज के टाइम पर रीजनल डोमिनेंस बढ़ रहा है, क्योंकि टर्की क्या चाहता है, टर्की चाहता है इस्लामिक वर्ल्ड का हम लोग एक लीडर बन जाएं, ठीक है। और आपको मालूम होगा टर्की आज के टाइम पर ऑटोमन एम्पायर के फुटप्रिंट पर ही चल रहा है लगातार। ऑटोमन एम्पायर कुछ इस प्रकार का हुआ करता था 1699 में, ये पूरा का पूरा यहाँ पर आप कह सकते हो ये ऑटोमन एम्पायर था। ये खत्म होते होते वर्ल्ड वॉर्स के बाद खत्म होते होते ज़रा सा यहाँ पर ये टर्की ही बचा था बस, ठीक है। अब ये जो टर्की बचा था, अब यहाँ पर टर्की वापस से इस चीज़ों को फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है, वापस से चाहता हुआ है कि पूरे के पूरे जो ये इस्लामिक वर्ल्ड है उसका लीडर मैं बनूं। तो इसको रोकने के लिए यहाँ पर इस ग्रुप की ज़रूरत है, क्योंकि आपको यहाँ पर टर्की भी देखने को मिल जाएगा। तो इस ग्रुप को रोक, टर्की को रोकने के लिए भी हम लोगों ने यहाँ पर ये वाला ग्रुप बनाया है। उसके बाद आप हमारे पास बहुत सारे इनिशिएटिव ऑलरेडी हैं, क्वाड इनिशिएटिव है इंडो पैसिफिक को प्रोटेक्ट करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ईस्ट एशिया के अंदर कोई इस प्रकार का इनिशिएटिव था नहीं, ना ही यूएस के पास था। तो इंडिया यूएस ने मिलकर अब आप देख पाओगे ईस्ट एशिया के अंदर भी यहाँ पर अपना एक रोल बना दिया है, एक ग्रुप बना दिया है। अब यहाँ पर भी हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से रोल प्ले करने वाले हैं। अब इस ग्रुप का सिग्निफिकेंस यानी कि भारत के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, सबसे पहली बात भारत के लिए अब देखो बायलैटरल रिलेशंस की तरफ से भारत दूसरी ग्रुप्स की तरफ भी बढ़ रहा है, मतलब नए नए ग्रुप्स मिल रहे हैं भारत को, अब आगे बढ़ रहा है। भारत का अभी तक रोल इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर था, अब इंडो पैसिफिक को छोड़कर मतलब इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर तो हमारा रोल है ही, साथ ही साथ अब हम लोग इस वाले रीजन के ऊपर भी फोकस रखने वाले हैं। कौन से वाले रीजन, इस वाले रीजन के अंदर। इसके अंदर भारत का कोई भी डोमिनेंस नहीं था, हम लोग का कोई भी यहाँ पर ग्रुप नहीं था, तो अब यहाँ पर भारत का एक रोल यहाँ पर भी देखने को मिलेगा।
उसके बाद पाकिस्तान को टैकल हम लोग कर पाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान लगातार टर्की को सपोर्ट करता है और टर्की पाकिस्तान को दोनों का अलाइनमेंट बहुत तगड़ा है, तो हम लोग टर्की को रोक रहे हैं तो डेफिनेटली हम लोग पाकिस्तान को भी टैकल करने में पूरा फोकस रखेंगे। प्लस उसके बाद बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ हमारे रिलेशन डेवलप होंगे। ऑब्वियसली हम लोग जब ग्रुप बनाए हैं तो उसके बाद इसराइल के साथ प्लस उसके बाद यूएई के साथ हमारे रिलेशंस और ज़्यादा डेवलप होते हुए नज़र आने वाले हैं। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। ये पूरा मिडिल ईस्ट का मैप है, अब हमारा रोल यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। नाउ अब इसका वे फॉरवर्ड क्या है ये भी मैंने आपको बताया था। इसमें यह बोला गया कि भारत को या फिर यूएस को अभी इतनी जल्दी ग्रुप ये नहीं बनाना चाहिए था, पहले अपने रिलेशंस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहिए था, एनर्जी को लेकर थोड़ा सा और टाइज को इंप्रूव करना चाहिए था, ठीक है, और भी बहुत सारे ट्रेड वगैरह को लेकर अच्छे से एंगेजमेंट करना चाहिए था, व्यापार करने के लिए एक दूसरे के रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत करना चाहिए था। Then उसके बाद यहाँ पर ये ग्रुप बनाते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अब ग्रुप बन चुका है ये। उसके बाद भारत को एक सजेशन मिला है कि भारत यहाँ पर रीजनल राइवलरीज से बचता रहे। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, आप देख पाओगे ये रीजन ना अपने आप में बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्टेड रीजन है। यहाँ पे हर कंट्री में विवाद चल रहा है। यमन के अंदर अब खुद के अंदर वॉर चल रही है, शिया सुन्नी मुस्लिम्स को लेकर यहाँ पर हमेशा से कॉन्फ्लिक्ट चलता है। यमन के साथ साथ यहाँ पर आप देख पाओगे लेबनान के अंदर, सीरिया के अंदर, इराक के अंदर, यहाँ सभी जगह पर अपने आप में कॉन्फ्लिक्ट है। तो भारत को बोला गया है कि आप इनकी राइवलरी से बचो, ऐसा नहीं कि आप कहीं इनके वॉर में फंस जाओ और फिर उसके बाद भारत यहाँ पर एक तरीके से फंसा रहे लंबे समय से, एक और दिक्कत हमारे मत्थे पड़ पल पल जाए, ठीक है। तो ऐसा हम लोग को नहीं करना है, ये फोकस रखा गया। ओके, I hope आपको ये क्लियर हो चुका है, ठीक है। I hope आपको ये सारी आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। ये मतलब पहले ही आर्टिकल था हमारा और काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो इसी प्रकार से हमने, अगर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा डिटेल में जानना है ना तो वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि हम लोग डेली बेसिस पर ये Daily Current Affairs वाले वीडियो को कंडक्ट करते हैं। तो डेली बेसिस पर जो वीडियो अपलोड होता है, ये वाला वीडियो पिछले मंडे अपलोड हुआ था। अगर आपको और ज़्यादा डिटेल में बातें जाननी है तो वाला वीडियो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, ये भी मैंने आर्टिकल बहुत ज़्यादा डिटेल में बता दिया। ये तो ऐसा लग रहा है हमने रिविजन की जगह पूरा डिस्कशन ही किया है। तो मैं आपसे थोड़ा सा मतलब कि शॉर्ट में बताने वाला हूँ, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो। दूसरा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बात की गई है पाकिस्तान को बरकरार रखा है एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट के अंदर। एफएटीएफ की फुल फॉर्म क्या है? Financial action task force. तो पाकिस्तान को इसके अंदर बरकरार रखा, और न्यूज़ ये नहीं है कि पाकिस्तान को बरकरार रखा, न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान के साथ तीन कंट्रीज़ को और ऐड किया गया था। जॉर्डन, माली, टर्की को यहाँ पर इसी ग्रुप के अंदर ऐड किया गया है और दो कंट्री को ग्रे लिस्ट से निकाला गया। वो कौन कौन सी है? बोत्सवाना और मॉरिशस। इन दो कंट्रीज़ को इस ग्रे लिस्ट से निकाला गया है। मैं आपको सभी लोकेशन दिखा देता हूँ। पहले मैं वो वाली कंट्रीज़ के लोकेशन दिखा रहा हूँ जिनको ऐड किया गया है अभी ग्रे लिस्ट के अंदर। तो जॉर्डन को अभी ग्रे लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। जॉर्डन कहाँ पर है? यहाँ पर आपको ये जॉर्डन दिखाई पड़ने वाला है, ठीक है। उसके बाद जॉर्डन का फ्लैग आपको बराबर में दिख ही रहा है। दूसरी कंट्री कौन सी है? लेकिन दूसरी कंट्री देखने से पहले जॉर्डन को थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये जॉर्डन है, जॉर्डन के आसपास आपको ऊपर सीरिया, इधर इराक, इधर सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया के नीचे यमन, इधर इसराइल आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जॉर्डन के अंदर भी आतंकवाद वगैरह काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, तो इसी की वजह से जॉर्डन को अभी ग्रे लिस्ट के अंदर डाला गया। दूसरी कंट्री कौन सी है? माली। माली यहाँ पर अफ्रीका के साहिल रीजन में आता है और साहिल रीजन अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट रीजन है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा आतंकवाद बढ़ा है, तो इसकी वजह से माली को भी ग्रे लिस्ट के अंदर डाला गया। माली का फ्लैग आप लोगों को नजर आ रहा है, ठीक है। जो मैंने बताया साहिल रीजन के बारे में, तो ये आपको साहिल रीजन देखने को मिलेगा, ठीक है। साहिल रीजन के अंदर बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, आतंकवादी संगठन, आईएसआईएस के ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे। तो साहिल रीजन के अंदर ही बोको हराम, उसके बाद Ansarul Islam, Islamic State in the Greater Sahara, ये सब ग्रुपिंग आपको देखने को मिलती है। उसके बाद तीसरी कंट्री है टर्की। तो टर्की को भी अभी क्या किया गया, इसको भी अभी यहाँ पर ग्रे लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है, ठीक है। टर्की कहाँ पर है, तो इंडिया के कंपैरिजन में टर्की आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी अभी ग्रे लिस्ट में लेकर आ चुके हैं। अब बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है एफएटीएफ के लिए बना हुआ है। तो ग्रे लिस्ट के लिए आप ग्रे लिस्ट में देखोगे ना, पाकिस्तान 2008 में आया था, फिर 2009 में, फिर 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ऐसे लगातार बीच बीच में कभी कभी निकाला गया है। अदरवाइज ये इस लिस्ट के अंदर मेंटेन है, बरकरार बहुत पहले से रहा है। क्यों एफएटीएफ की लिस्ट के अंदर क्यों डाला जाता है किसी कंट्री को? क्योंकि उस कंट्री के अंदर टेरर फाइनेंसिंग होती है, आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है, साथ ही साथ मनी लॉन्ड्रिंग का केस देखने को मिलता है। क्या होता है, ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है, व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया जाता है और उसके बाद उन उस पैसों से काफ़ी हद तक आतंकवाद को फंडिंग करी जाती है, क्योंकि आतंकवाद को बढ़ावा इसी वजह से दिया जाता है, जब तक उसको पैसा नहीं मिलेगा तब तक वो बढ़ेगा नहीं, फंडिंग मिलेगी तो वो आतंकवाद भी बढ़ता हुआ नजर आता है। तो I hope आपको ये क्लियर हो चुका होगा। एफएटीएफ के बारे में एक दो बातें क्लियर कर लेते हैं, आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, इसको 1989 में बनाया था। जी सेवन समिट चला था पेरिस में, उस समय पर इसको बनाया गया। इसका मेन फोकस यही है कि हम लोग आतंकवाद को कम करें, मनी लॉन्ड्रिंग को टैकल करें। इसका हेडक्वार्टर पेरिस के अंदर देखने को मिलेगा। कितनी मेंबर कंट्रीज हैं इसकी, तो 39 मेंबर्स एफएटीएफ के देखने को मिलेंगे। आज के टाइम पर एफएटीएफ दो लिस्ट बनाकर चलता है, एक है ग्रे लिस्ट और एक है ब्लैक लिस्ट। ग्रे लिस्ट के अंदर आप कह सकते हो इसको वार्निंग लिस्ट भी हम लोग बोलते हैं। जिन कंट्रीज के अंदर आतंकवाद लगातार बढ़ता है, मनी लॉन्ड्रिंग ज़्यादातर बढ़ती है, तो उसको ग्रे लिस्ट में डाला जाता है। लेकिन ग्रे लिस्ट में डालने के बाद भी वो कंट्रीज नहीं मानती है तो उनको ब्लैक लिस्ट में डाला जाता है। तो आज के टाइम पर ग्रे लिस्ट में तो बहुत सारी कंट्रीज हैं, लेकिन ब्लैक लिस्ट के अंदर सिर्फ दो कंट्रीज है, तो क्वेश्चन आपसे ब्लैक लिस्ट से बन सकता है। तो ब्लैक लिस्ट के अंदर दो कंट्रीज कौन कौन सी है, वो है ईरान और नॉर्थ कोरिया। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगला आर्टिकल हमने डिस्कशन किया था चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में। तो एक रिपोर्ट आई है हाल ही में, द हिंदू का आर्टिकल आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम पर जो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ है ना, ये ऑनलाइन पर बेसिस पर काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है, ठीक है। जो सेक्सुअल अब्यूज़ है वो ऑनलाइन काफ़ी बढ़ा है ऐसा बताया। और वो जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट। इसको रिलीज़ किया है वी प्रोटेक्ट ग्लोबल अलायंस ने, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। वी प्रोटेक्ट ग्लोबल अलायंस ने यहाँ पर इसको पब्लिश किया है, तो कौन रिलीज करता है किस रिपोर्ट को, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना होता है। तो चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन आज के टाइम पर काफ़ी बड़ा है ऐसा हम लोगों ने देखा। और कौन कौन से एरिया के अंदर, देखो यहाँ पे सिर्फ भारत की ही बात नहीं हो रही है, यहाँ पर पूरे दुनिया के बारे में बात हो रही है।
आप साउथ एशिया वाला रीजन देख पाओगे, यहाँ पर 50 परसेंट से बढ़ोतरी देखने को मिली है। चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज लगातार इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। वेस्टर्न यूरोप के अंदर 65 percent, Middle East Northern Africa के अंदर 44 परसेंट, ये सारे एरियाज आप देख पाओगे, सभी जगह पर यहाँ पर ये चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज लगातार बढ़ा है। ये रिपोर्ट ने क्या बताया, कोविड नाइन्टीन ने इस चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज के लो और ज़्यादा बढ़ा दिया है। चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन काफ़ी बढ़ चुका है। इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती हैं, बहुत ज़्यादा अब्यूजिंग देखने को मिलती है, सेक्सुअल हार्म देखने को मिलता है। और उसके बाद इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर भी बहुत सारी रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं और इंडिया में बताया गया कि पेंडेमिक के वजह से, कोरोना की वजह से सब लोग ऑनलाइन आए। ऑनलाइन बेसिस पर हम लोगों ने देखा 106 परसेंट, वन हंड्रेड सिक्स परसेंट से बढ़ावा देखने को मिला है चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन के अंदर, ऐसा यहाँ पर बताया गया। आज के टाइम पर चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ को लेकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। प्रॉब्लम्स क्या है कि ये एक मल्टी लेयर प्रॉब्लम है, ठीक है। यहाँ पर जो एक तरीके से बच्चे के ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, उसकी फिजिकल हेल्थ के ऊपर तो इंपैक्ट पड़ता है, साथ ही साथ मेंटल हेल्थ के ऊपर भी पड़ता है। उसके बाद आज के टाइम पर टेक्नोलॉजी के मामले में हम लोग काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, डिजिटलाइज सारी चीज़ें हो रही हैं और इसकी वजह से चाइल्ड पोर्नोग्राफी की तरफ चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, ऑनलाइन बलिंग हो रही है, ऑनलाइन हरासमेंट हम लोग को ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। उसके बाद तीसरी बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जो हमारा पोक्सो एक्ट है वो सही से काम नहीं कर रहा है। पोक्सो एक्ट के अंदर बोला गया है कि देखो एक साल के अंदर जो बच्चा है, अगर किसी बच्चे के प्रति सेक्सुअल ऑफेंस होता है तो उस, उसको एक तरीके से जस्टिस मिलना चाहिए एक साल के अंदर अंदर। लेकिन लगातार बहुत सारे केसेस ऐसे आ रहे हैं जहां पर सोलह महीने सत्रह महीने लग जा रहे हैं, केस कभी सॉल्व हो ही नहीं पा रहा है। तो कठुआ रेप जैसे हम लोग को देखने को मिला, यहाँ पर सोलह महीने निकले और उसके बाद यहाँ पर जस्टिस मिला है, तो जुडिशियल कहीं ना कहीं डिले देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ को रोकने के लिए भारत आज के टाइम पर बहुत सारे इनिशिएटिव चलाता है, बच्चों को प्रोटेक्शन देने के लिए। वो सारे इनिशिएटिव आपको ये स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, इसको आप एक बार रीड कर सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कशन किया था देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, ये ओडिशा में है। चर्चा में क्यों है? क्योंकि ओडिशा गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि लगभग 420 फैमिलीज को, 420 फैमिलीज को हम लोग क्या करेंगे, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से निकालेंगे, दूसरी जगह पर ले जाएंगे। क्यों? क्योंकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पास में ये लोग रह रहे हैं और इसकी वजह से मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट मतलब यहाँ पर इंसान जानवर से भिड़ जाता है या फिर जानवर को मार देता है वो, या फिर जानवर इंसान को मार देता है। इस प्रकार के मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ इस प्रकार की इमेजेस है जहाँ पर इस लेपर्ड को मारा गया, ठीक है। तो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट ऐसा ही देखने को मिलता है। अब यहाँ पर क्या है, ये एक तरीके से जो हमने अभी डिस्कशन किया, ये देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चर्चा में है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपसे बन सकता है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? तो ओडिशा के बारगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये लोकेटेड है। जो हीराकुंड डैम है वहीं पर, वहीं बिल्कुल पास में ये सेंचुरी लोकेटेड है। हीराकुंड डैम भी महानदी रिवर के ऊपर बना हुआ है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था आठ फरवरी नाइनटीन एटी फाइव में। और उसके बाद बोला गया एक यहाँ पर जो इसकी जो बायोडाइवर्सिटी है वहाँ पर फ्लोरा फौना दोनों देखने को मिलेंगे, मतलब बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लांट्स भी हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट एनिमल्स भी हैं। इसको ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट बोला जाता है। प्लांट्स की बात करें तो यहाँ पर चार सींग वाला एंटीलोप पाया जाता है, इंडियन लेपर्ड है, इंडियन एलिफेंट है, सांबर, चीतल, गौर, ये सारे जानवर पाए जाते हैं।
उड़ीसा के अंदर और भी बहुत सारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे कि नेशनल पार्क्स की बात करें तो भितरकनिका नेशनल पार्क है, उसके बाद सिमलीपल नेशनल पार्क आपको ये देखने को मिलेगा। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बात करें तो ये सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपको लिस्ट में दिख रही हैं, इन सबको आप रीड कर सकते हो। मेरा मैं भी यहाँ पर रीड ही करूँगा तो इससे कोई फायदा है होगा नहीं, तो आप लोग यहाँ पर एक बार इसको देख सकते हो। पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दूंगा। उसके बाद अगला आर्टिकल बात करता है राइट टू प्रोटेस्ट को लेकर। आपको मालूम होगा हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो सभी व्यक्तियों के पास राइट टू प्रोटेस्ट का हक है, वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना होगा कि आप पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय ना करो या फिर जो रोड्स वगैरह होती हैं, जो सड़कें हैं उनको ब्लॉक ना करो। क्योंकि हाल ही में हमने देखा जो फार्मर्स है वो लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे किस चीज़ के खिलाफ में, जो फार्म बिल्स है उनके खिलाफ में। तो यहाँ पर उन्होंने प्रोटेस्ट करते करते बहुत सारी सड़कों को ब्लॉक कर दिया था। तो यहाँ पर क्या हुआ, इन सड़कों को ब्लॉक करने के बाद जो वहाँ की आम पब्लिक है उनको काफ़ी परेशानियाँ हुई। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर याचिका जारी करी और सुप्रीम कोर्ट ने फिर ये स्टेप उठाया कि बोल दिया राइट टू प्रोटेस्ट, देखो यहाँ पर बिल्कुल आपका हक है, आप प्रोटेस्ट कर सकते हो, लेकिन ये कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट के अंडर में नहीं आता है। ये फंडामेंटल राइट की वाली जो बातें हैं इसके अंदर आती तो हैं, लेकिन फिर भी एकदम आप कह सकते हो कि आपका फंडामेंटल राइट है ही ये, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो प्रोटेस्ट आप कर सकते हो, लेकिन आपको चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा कि दूसरे लोगों को परेशानी नहीं होनी चाहिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बोला, ठीक है। तो प्रदर्शन करने में आपको मना नहीं किया गया है। तो लेकिन अब यहाँ पर बोला गया ये राइट टू प्रोटेस्ट की बातें सब हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कहाँ से निकल कर आती हैं, तो हमारे पास आर्टिकल 19 के अंदर right to freedom of speech और एक्सप्रेशन है, तो इसी के अंदर हमारा प्रोटेस्ट का हक भी मिलता है। Article 19 clause A sub clause A, sorry clause one sub clause A, यहाँ पर यह बोलता है राइट टू फ्री स्पीच, आपको पूरा बोलने का हक है, अपने आप को यहाँ पर एक तरीके से अपने ओपिनियन रखने का हक है सरकार के अगेंस्ट में। दूसरा वाला जो ये एक तरीके से बी वाला सब क्लॉज है, ये बोलता है कि हम लोग यहाँ पर एक तरीके से इकट्ठे हो सकते हैं, क्राउड मेंटेन कर सकते हैं और गवर्नमेंट के डिसीजन को चैलेंज कर सकते हैं। उसी प्रकार से जो सब क्लॉज सी है वो भी यहाँ पर यही चीज़ मेंटेन करता है कि यहाँ पर जो सिटीजन्स हैं उनके पास पूरी पावर है कि वो प्रोटेस्ट करें, लेकिन पीसफुल प्रोटेस्ट करें, शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट करें, ठीक है। तो यहाँ पर इसी चीज़ों को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अपना ये भी स्टेप उठाया। लेकिन एक चीज़ और ऐड की गई थी कि आप प्रोटेस्ट तो कर सकते हो, लेकिन आपको इन बातों का ध्यान रखना है। अगर यहाँ पर कहीं ना कहीं ये चीज़ें खराब होती हैं तो आपका प्रोटेस्ट करना बिल्कुल बंद हो जाएगा, प्रोटेस्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लग जाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर आपका प्रोटेस्ट हिंसक हो जाता है या फिर भारत की इंटीग्रिटी सोवरेनिटी के लिए खतरा बन जाता है तो उस प्रोटेस्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाए जाएंगे, या फिर सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को खतरा पहुंचाता है या फिर फ्रेंडली रिलेशंस को खतरा पहुंचाता है, पब्लिक ऑर्डर को खतरा पहुंचाता है, तो आपके प्रोटेस्ट के ऊपर रोक लगाई जाएगी। ये चीज़ यहाँ पर मेंशन करी गई है, ठीक है। और इसी प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने शाहीन बाग प्रोटेस्ट के ऊपर भी अपना फैसला सुनाया था। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी पूरी एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं, चाहो तो आप लोग यूट्यूब के ऊपर सर्च करना Shaheen Supreme Court decision on Shaheen Bagh protest, आपको ये वीडियो मिल जाएगा। हाँ भाई Deepak Yadav Education जरूर डाल देना तो आपको ये वीडियो मिल जाएगा। फिर उसके बाद इस वीडियो के अंदर आपको और भी बातें जानने को मिल जाने वाली हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई यहाँ पर save hornbills save tropical forest. Hornbill आपको ये वाली चिड़िया देखने को मिलेगी, ठीक है, इसको बचाओ और ये जंगल को बचाएगी। इनफैक्ट ये जंगल को और ज़्यादा फैलाएगी, पेड़ पौधे बढ़ाती हुई चलेगी। अब ये कैसे होता है तो आगे मैं आपको समझाऊंगा। आपको मालूम होगा एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया था कुछ दिन पहले, सीड डिस्पर्सल।
क्या सीड डिस्पर्सल का कॉन्सेप्ट समझाया था। सीड डिस्पर्सल क्या होता है मैं अभी आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। तो हॉर्नबिल एक चिड़िया है, आप लोगों को मालूम है ये कहाँ पर पाई जा रही है सबसे ज़्यादा, यहाँ पर जो नमदफा टाइगर रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, यहाँ पर ये ज़्यादातर हॉर्नबिल्स पाई जाती हैं। आर्टिकल डाउन टू अर्थ का आप लोगों को नजर आ रहा होगा। हॉर्नबिल्स का यहाँ पर बोला गया ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के साथ एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रिलेशन है। ये क्या करती हैं, सीड डिस्पर्सल के थ्रू क्या करती हैं, पेड़ों को लगाती हैं, पेड़ जो है लगते हुए चले जाते हैं। मतलब क्या है, सीड डिस्पर्सल को हम समझेंगे। सबसे पहले मान लो यहाँ पर एक चिड़िया है हॉर्नबिल, हॉर्नबिल यहाँ पर बैठी थी, इसने यहाँ पर कोई फल खाया, ठीक है, फल खाने के बाद यहाँ पर इसके मुंह में एक बीज लगा रह गया, ठीक है, इसके फल इसके मुंह में क्या है, एक बीज लगा रह गया। ये चिड़िया उड़ के गई, इस पेड़ पर बैठ गई, ठीक है। अब इसने क्या करा, इस पेड़ पर डाली पे जाके चोंच मारी, चोंच मारी तो इसके मुंह से वो बीज जो है निकल कर नीचे गिर गया। नीचे गिर गया तो नीचे क्या होगा, वो बीज अंकुरित हो जाएगा और वहाँ पर पेड़ निकल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारे फॉरेस्ट को बचा सकती है, इसको हम लोग बोलते हैं सीड डिस्पर्सल। अब यहाँ पर दो तरीके होते हैं, एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा क्या होता है, ये चिड़िया यहाँ पर बैठी, ठीक है, यहाँ पर इसने फल वगैरह जो भी बीज वगैरह इसके शरीर से चिपक गया, क्योंकि बहुत सारे बीज होते हैं चिपकने वाले, तो वो चिपक गया। चिपकने के बाद वो चिड़िया उड़ के गई, यहाँ पर उड़ के गई तो एक तरीके से कहीं और बैठी, उसने शरीर अपना रगड़ा तो उससे क्या हो गया, वो बीज जो है वो नीचे गिर जाएगा, नीचे गिर जाएगा, अंकुरित हो जाएगा और इस प्रकार से पेड़ जो है निकल जाएंगे। इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं सीड डिस्पर्सल। तो हॉर्नबिल सीड डिस्पर्सल को करते हुए नजर आता है, तो इस वजह से हॉर्नबिल चिड़िया अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हॉर्नबिल की साइंटिफिक नेम है फैमिली ब्यूकेरोटेडे, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। भारत के अंदर आपको नौ टाइप की हॉर्नबिल्स मिलती हैं, नौ प्रकार की हॉर्नबिल्स, पूरे के पूरे नौ के बारे में मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है। एक को बोलते हैं ग्रेटर हॉर्नबिल, दूसरी है रफस नेक्ड हॉर्नबिल, तीसरी है व्रेथ हॉर्नबिल, चौथी है नारकोंडम हॉर्नबिल, और उसके बाद मालाबार पीड हॉर्नबिल, देन उसके बाद ओरिएंटल पीड हॉर्नबिल, देन उसके बाद यहाँ पर Australian brown hornbill, then Malabar grey hornbill, then उसके बाद इंडियन ग्रे हॉर्नबिल। ये नौ की नौ प्रजातियां के बारे में नाम यहाँ पर आपको दे दिया गया है, आप पढ़ सकते हो, पीडीएफ में भी आप लोग यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया गया है, वहाँ से भी आप रीड कर सकते हो। उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये सारी बात, ये जो स्टडीज़ करी गई हैं वो कहाँ पे की गई हैं, नामदफा नेशनल पार्क में। तो ये जो नामदफा नेशनल पार्क है इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था 1983 में। अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपको ये नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। यहाँ पर आज के टाइम पर बहुत सारी हॉर्नबिल की प्रजातियाँ इसी नेशनल पार्क के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद हॉर्नबिल के अलावा यहाँ पर tiger, leopard, snow leopard, clouded leopard और एक प्रकार का जो हिलो गिबन होता है, ये जो गिबन होता है ये भी चर्चा में था कुछ दिन पहले। जो गिबन होता है तो इंडोनेशिया में पाया जाता है, इंडोनेशिया के जावा आइलैंड पर, सुमात्रा आइलैंड पर, लेकिन गिबन यहाँ पे भारत के अंदर पाया जाता है, लेकिन सिर्फ एक ही जगह पर पाया जाता है। वो कौन सा एरिया है, वो यही वाला नामदफा नेशनल पार्क है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। मैंने आपको बताया हॉर्नबिल की नौ प्रजातियां हैं, नौ में से पांच प्रजाति तो यहाँ पर इसी नेशनल पार्क से पाई जाती हैं, तो आप समझ सकते हो ये नेशनल पार्क का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहने वाला है। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था डिसअपियरिंग अफ्रीकन ग्रेयर ग्लेशियर्स के बारे में। लगातार यहाँ पर एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है कि जो अफ्रीका के ग्लेशियर्स हैं वो लगातार पिघलते हुए नजर आएंगे, और ग्लेशियर्स को पिघलने के प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डीग्लेशिएशन, ठीक है। ग्लेशियर्स के पिघलने के प्रोसेस को बोलते हैं डीग्लेशिएशन। इसमें बोला गया कि आप लोग अगर जगह को प्रोटेक्ट नहीं करोगे, क्लाइमेट चेंज के खिलाफ स्टेप नहीं उठाओगे, तो आने वाले टाइम पर ग्लेशियर्स बहुत ज़्यादा पिघल जाएंगे और यहाँ पर जो अफ्रीका है उसकी बहुत बुरी हालत होगी। क्यों? क्योंकि अफ्रीका में ऑलरेडी बहुत गर्मी है। ऐसा क्यों? क्योंकि इक्वेटर पर पड़ता है, इक्वेटर पर सन की जो रेज है वो डायरेक्ट पड़ती हैं, इस वजह से यहाँ पर क्या है, गर्मी ऑलरेडी है। अब क्लाइमेट चेंज का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा, ग्लोबल वार्मिंग लगातार दुनिया भर में बढ़ेगी, तो इससे इन वाले एरियाज को बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा। बोला गया जो अफ्रीका है वो एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जो कि सबसे कम कंट्रीब्यूट करता है ग्लोबल वार्मिंग के अंदर, लेकिन सबसे ज़्यादा भुगतान इसी को भरना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे माउंटेन ग्लेशियर्स हैं अफ्रीका के अंदर, जैसे माउंट किलिमंजारो हो गया, माउंट कीनिया हो गया और रिवांजोरी माउंटेन हो गया। ये आज के टाइम पर सफ़र कर रहे हैं बहुत बुरी तरह से और आने वाले 20 सालों के अंदर ये पूरी तरह से डिसअपियर हो सकते हैं, ख़त्म हो सकते हैं, ऐसी इन्फॉर्मेशन भी हमारे पास आ रही है। तो डीग्लेशिएशन किसको बोलते हैं? यहाँ पर ग्रेजुअल मेल्टिंग, मतलब कि जो बर्फीला पहाड़ है वो लगातार मेल्ट होता है, उसको हम लोग डीग्लेशिएशन बोलते हैं। कारण क्या क्या है? तो ग्लोबल वार्मिंग, लगातार गर्मी बढ़ रही हुई, आप पोल्यूशन हम लोग इतना कर रहे हैं, ओशन वार्मिंग हो रहा है लगातार, जो ओशन है, जो हमारा एक तरीके से आप कह सकते हो समुद्र है, वो भी लगातार गर्म हो रहा है, उसकी वजह से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। लगातार इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, इंडस्ट्रीज हम लोग लगातार बढ़ा रहे हैं, उसकी वजह से पोल्यूशन हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन हो रहा है, तो इसकी वजह से डीग्लेशिएशन का प्रोसेस और ज़्यादा बढ़ चुका है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको वीडियो को पॉज करना है, फटाफट जल्दी करो वीडियो को पॉज कर लिया। अब करने के बाद इन क्वेश्चंस के आंसर दो जो कि हमने अभी डिस्कस करें हैं। ये सब हमने अभी डिस्कशन किया है, तो इन सब के आंसर आपको वीडियो को पॉज करके फटाफट नीचे दे देना है। आगे बढ़ते हैं इसी प्रकार से। अब यहाँ पर नेक्स्ट डिस्कशन रहेगा, फिर उसके बाद मैंने कुछ क्विज लगा रखा है। अगले आर्टिकल में हमने बात की थी पब्लिक सेफ्टी एक्ट के बारे में, जम्मू एंड कश्मीर को लेकर ये आर्टिकल चर्चा में था। अभी जो हमारे होम मिनिस्टर है अमित शाह जी, वो जम्मू एंड कश्मीर गए और उनके जाने से पहले लगभग 700 लोगों को अरेस्ट किया गया, कस्टडी में लिया गया। कौन सा एक्ट इस्तेमाल करके? Jammu and Kashmir public safety act 1978, इस एक्ट को इस्तेमाल करके। नाउ क्वेश्चन ये है, ये एक्ट क्या है आखिर? तो देखो, ये जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है, इसके अंदर आप लोग किसी भी एक व्यक्ति को कस्टडी में ले सकते हो दो साल तक बिना किसी ट्रायल के। क्यों? क्योंकि मान लो यहाँ पर हमने प्रिवेंटिव डिटेंशन किया है, मतलब कि हमें शक है कि वो आने वाले टाइम पर हमारे भारत के लिए खतरा है, हमारी सॉवरेनिटी के लिए खतरा है, उस बेसिस पर हमने पब्लिक की सेफ्टी के लिए हमने क्या किया, उस व्यक्ति को कस्टडी में ले लिया है। ठीक है, अब आपका क्वेश्चन होगा, क्या इस कस्टडी को चैलेंज नहीं कर सकते? बिल्कुल चैलेंज कर सकते हो। आपको करना क्या पड़ेगा, एक पिटीशन जारी करनी पड़ेगी, एक पिटीशन डालनी पड़ेगी कोर्ट के अंदर। लेकिन वो कौन सी पिटीशन होनी चाहिए? Habeas corpus. तो हैबिस कॉर्पस के माध्यम से आप लोग यहाँ पर इसको चैलेंज कर सकते हो और उस व्यक्ति को रिलीज करवा सकते हो। लेकिन दिक्कत यह है कि जिस व्यक्ति को कस्टडी में लिया जाएगा वो खुद यहाँ पर पिटीशन नहीं डाल सकता, इसका कोई रिलेटिव होगा वही यहाँ पर वो पिटीशन डाल पाएगा। तो हैबियस कॉर्पस कौन सी रिट होती है, तो यहाँ आप देख पाओगे इसका मतलब होता है you may have the body. और इसका इशू क्या है, मतलब कि मान लो किसी व्यक्ति को आप लोगों को रिलीज करना हो जिसको अनलॉफुली एक तरीके से जेल में डाल दिया गया है, अनलॉफुली यहाँ पर उसके ऊपर कस्टडी चल रही है, तो उसको रिलीज करने के लिए इस पिटीशन का इस्तेमाल किया जाता है। इसी प्रकार से हमारे पास और भी पिटीशन होती है, मैंडमस, सर्शियोररी, प्रोहिबिशन, कोरांटो, इसके बारे में भी आप पढ़ सकते हो, मैंने ये भी पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दिया है।
उसके बाद जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है इसके रिगार्डिंग अपने आप में ही बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं। सबसे पहली दिक्कत ये है कि आपने कस्टडी में ले लिया है बिना किसी ट्रायल के, आपको पहले ट्रायल करना चाहिए था, उसके बाद कस्टडी में लेना चाहिए था। और अधिकतर होता है क्या, मान लो किसी को अरेस्ट किया गया तो अरेस्ट करने के बाद चौबीस घंटे में उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेशकश करना होता है, लेकिन यहाँ पर कभी भी जब पब्लिक सेफ्टी एक्ट का इस्तेमाल होगा तो यहाँ पर ये कानून भी काम नहीं करता, मतलब आपको मजिस्ट्रेट के सामने ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये कुछ इश्यूज़ हैं, ठीक है, ऐसा बताया गया। और जिस व्यक्ति को कस्टडी में लिया गया है वो अपने आप खुद फाइल बेल मतलब जो है एक तरीके से पिटीशन वगैरह नहीं डाल सकता, उसको एक तरीके से बेल की तरफ वो नहीं बढ़ सकता, ठीक है। अगर कोई उसका यानी कि कोई उसका रिलेटिव है तो वही यहाँ पर उसको बेल दिलवा सकता है। उसके बाद पब्लिक सेफ्टी एक्ट के बारे में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है, ये क्या क्या इश्यूज़ है मैंने आपको बता दिया। आज के टाइम पर इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को कवर किया गया है, ये अपने आप में बहुत बड़ी दिक्कत है, ठीक है, ये आप देख पाओगे। और उसके बाद ये पब्लिक सेफ्टी एक्ट को लेकर सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है, सुप्रीम कोर्ट बोलता है देखो पब्लिक सेफ्टी एक्ट का आपको सोच समझ के इस्तेमाल करना पड़ेगा। जो डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारी है कि आप लोग पहले इस सारे केस को एनालाइज करो, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने किसी को कस्टडी में ले लिया है और उसके ऊपर कोई ऐसा मतलब सस्पेक्शन नहीं निकला तो आप कह सकते हो कहीं ना कहीं उसकी पर्सनल लिबर्टी को अफेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डीएम को सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी। डीएम के पास पूरा का पूरा पावर है कि वो काफ़ी सारे रीजंस को, ठोस रीजंस होने चाहिए कि किस बेसिस पर हमने किस व्यक्ति को कस्टडी में क्यों लिया है। उसके बाद डीएम जो है यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स किसी को ऊपर ये पब्लिक सेफ्टी एक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा एक फ्रेश एविडेंस लेकर आना होगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद दूसरा आर्टिकल हमने डिस्कशन किया था सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के बारे में। तो अभी हाल ही में हमारी केंद्र सरकार ने सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के लिए कैलेंडर लॉन्च किया कि लगभग आप यहाँ पर कह सकते हो सरकार बॉन्ड रिलीज करेगी, ठीक है, बॉन्ड रिलीज करेगी, इसके माध्यम से आप लोग यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, जो गोल्ड है, ठीक है, सोने के अंदर आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि जो गोल्ड एक ऐसी चीज़ है जिसकी वैल्यू भी लगातार इंक्रीज होती है। तो सरकार यहाँ पर बॉन्ड जो है इशू करने वाली है कब कब, ये आप देख पाओगे। ये सब्सक्रिप्शन की डेट है 25 अक्टूबर, 29 नवंबर, 10 जनवरी, फिर 28 फरवरी तक यहाँ पर यह लगातार सरकार इशू करेगी, चार अलग अलग पार्ट्स में इशू करने वाली है। अब यहाँ पर क्वेश्चन होगा सर ये सोवरेन गोल्ड बॉन्ड है क्या आखिर? देखो आपने बॉन्ड के बारे में सुना होगा, ठीक है, बॉन्ड क्या होता है एग्जैक्टली? यहाँ पर एक तरीके से जो बॉन्ड्स होते हैं, आ, मतलब कि एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अभी होता क्या है, अगर आप लोगों को सोने में पैसा इन्वेस्ट करना है, मतलब गोल्ड में पैसा इन्वेस्ट करना है, तो आप क्या करोगे, वो जाके गोल्ड खरीद लोगे, है ना, गोल्ड खरीद लोगे, घर पर रख लोगे, अपना वैल्यू बढ़ती रहेगी। तो यहाँ पर सरकार ने इसी चीज़ को रोकने के लिए यहाँ पर ये काम किया है। सरकार ने बोला यहाँ पर आपको फिजिकल गोल्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आपको फिजिकल फॉर्म में गोल्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं है। बस क्या होगा, सरकार यहाँ पर बॉन्ड इशू करेगी, ठीक है, वहाँ पर आप लोग उस बॉन्ड को खरीद सकते हो, उस पेपर पर कॉन्ट्रैक्ट करके सरकार को उतना पैसा दे सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। सरकार के पास पैसा सेफ है, उसके ऊपर जो भी रिटर्न होगा वो आपको ब्याज मिलता रहेगा। जैसे गोल्ड में आपको मिलता है ब्याज, उसी प्रकार मतलब गोल्ड पर जैसे रेट बढ़ता रहेगा उसी प्रकार से सरकार आपको ब्याज देती रहेगी, ऐसा बताया गया। आपको गोल्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ ये बॉन्ड परचेज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर भी बहुत सारी दिक्कतें हैं। अगर आपने इस बॉन्ड को परचेज किया है तो ये बॉन्ड लगभग आठ साल के लिए परचेज किया जाता है। आठ साल से पहले यहाँ पर आप इसको बेच नहीं सकते। अगर आपको यहाँ पर पैसों की ज़रूरत है, अगर इसको बेचना चाहते हो तो भी आप पाँच साल बाद इसको ख़त्म कर सकते हो, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा पाँच साल बाद ख़त्म करना होगा। अगर आपके पास गोल्ड है ऑलरेडी तो आप उसको बेचकर, फिजिकल फॉर्म में गोल्ड है तो आप उसको बेचकर पैसा ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर वो चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो गोल्ड बॉन्ड के अंदर ये कुछ दिक्कतें हैं, आपको इसके बारे में भी ध्यान रखना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर फायदा भी है। फायदा यह है कि जो ये बॉन्ड्स है, आप इनको इस्तेमाल, आपको कहीं लोन लेना हो, ठीक है, तो लोन लेना हो तो आप इन बॉन्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हो। मतलब कैसे, क्योंकि जब भी हम लोन लेते हैं तो उसके बदले में हमें कुछ सिक्योरिटी रखनी होती है, उसके बदले में कुछ बैंक को देना होता है। लेकिन जब तक आपके पास ये बॉन्ड होंगे ना, तब तक आपको कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर सरकार के पास आपकी सिक्योरिटी रखी हुई है, उसके बेसिस पर आप लोग यहाँ पर लोन ले सकते हो। डिसएडवांटेज क्या है, मैंने आपको बता दिया कि फिजिकल जो गोल्ड है उसके अंदर इन्वेस्टमेंट फायदेमंद इसलिए रहता है क्योंकि आपको जब ज़रूरत है पैसों की तो आप बेचो, फटाफट ले लो, ठीक है, पैसा ले लो। लेकिन अब यहाँ पर क्या है, जब आप बॉन्ड साइन कर दोगे तो इस बॉन्ड में आपको लंबे समय बाद पैसा मिलने वाला है, इनफैक्ट पाँच साल का तो वेट करना ही करना पड़ेगा, तो उसके बाद ही आपको पैसा मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद काजीरंगा नेशनल पार्क, ये जो है असम का, वो काफ़ी चर्चा में था। क्यों? क्योंकि हाल ही में यहाँ पर इलीगल कंस्ट्रक्शन चल रहा था, उसको रोकने के लिए यहाँ पर बोला गया, इस वजह से चर्चा में था। तो काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में मैंने आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताई थी। ये कहाँ पे लोकेटेड है? असम के अंदर लोकेटेड है। इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था 1974 में, टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया 2017 में, साथ ही साथ इसको इंटरनेशनल स्टेटस भी दिया गया है। यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसको डिक्लेयर किया गया था 1985 में। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है जिसको बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने इसको एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया डिक्लेयर किया। बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो वन हॉर्न राइनो सबसे ज़्यादा यहाँ पर पाए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर और भी जानवर पाए जाते हैं जैसे rhino, elephant, royal Bengal tiger, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था आज़ाद हिंद फॉर्मेशन एनिवर्सरी को लेकर। तो अभी यहाँ पर 21 अक्टूबर को हर साल क्या होता है, आज़ाद हिंद गवर्नमेंट, मतलब कि आज़ाद हिंद गवर्नमेंट का जो फॉर्मेशन हुआ था उसको हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो 21 अक्टूबर को हर साल यहाँ पर ये मनाया जाता है। तो क्योंकि 21 अक्टूबर 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने अनाउंस किया था कि एक provisional government of Azad Hind बनाई जाएगी, ठीक है, सिंगापुर के अंदर यहाँ पर इसका अनाउंसमेंट हुआ था। तो इस बेसिस पर यहाँ पर क्या है कि हर साल हम लोग 21 अक्टूबर को आज़ाद हिंद फॉर्मेशन का डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर बताई हैं। इन्होंने भी यहाँ पर हमारे इंडिपेंडेंस के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है, इनफैक्ट विदेश से बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है इन्होंने, ठीक है। इनको अरेस्ट भी किया गया था, हाउस अरेस्ट किया गया था 1940 में, लेकिन वहाँ से भागने में कामयाब हुए, बर्लिन पहुँचे और बर्लिन पहुँचने के बाद यहाँ पर 1942 में ये मतलब कि इंडिया में आए और इंडिया में आने के बाद यहाँ पर क्या है, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग है, इंडियन इंडिपेंडेंस जो लीग है उसको फॉर्म किया गया था, उसको बनाया गया था और उसने एक डिसीजन लिया कि हमारी जो इंडियन नेशनल आर्मी है वो बननी चाहिए। तो इंडियन नेशनल आर्मी बनने का यहाँ पर कॉन्सेप्ट आया। फिर उसके बाद यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस जी आए थे ईस्ट एशिया 13 जून 1943 में, ठीक है। उसके बाद इनको इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का प्रेसिडेंट बनाया गया, साथ ही साथ इंडियन नेशनल आर्मी का लीडर बनाया गया। इंडियन नेशनल आर्मी यहाँ पर फॉर्म कर दी गई थी अब प्रॉपरली और नाइनटीन में जो ब्रिटिश सरकार है उन्होंने यहाँ पर इंडियन नेशनल आर्मी के जो भी यहाँ पर मैन थे, जो भी लोग थे, उनको एक तरीके से ट्रायल पर भेजा, उनसे ट्रायल कंडक्ट करवाया। साथ ही साथ यहाँ पर जो हमारे सुभाष चंद्र बोस जी थे उन्होंने एक डायलॉग दिया, चलो दिल्ली करके। साथ ही साथ इन्होंने बोला तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। लोगों से बोला, लोगों को इंडिपेंडेंस देने की बात करवाई कि अगर यहाँ पर लोग तैयार हैं खून देने के लिए तो उन लोगों को वो आज़ादी दिलवाएंगे। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में आपको दो तीन चीज़ें जाननी चाहिए। इनका जन्म हुआ था ट्वेंटी थर्ड जनवरी एटीन नाइन्टी सेवन में कटक के अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इनकी जयंती को भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं एज अ पराक्रम दिवस, कब? तेईस जनवरी को। उसके बाद इनकी एजुकेशन की बात करें तो नाइनटीन नाइनटीन में इन्होंने एक इंडियन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन को क्लियर कर लिया था। उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए विवेकानंद जी की टीचिंग से एज अ स्पिरिचुअल गुरु। फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इनके जो मेंटर हुआ करते थे, इनके जो टीचर हुआ करते थे वो थे चितरंजन दास, ठीक है। इसके बारे में आप ध्यान रख सकते हो। उसके बाद इन्होंने एक दास न्यूज़पेपर में काम किया, उसको छोड़ने के बाद बाद में इन्होंने खुद का न्यूज़पेपर स्टार्ट किया स्वराज, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ पे बात की गई है ग्लोबल एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी रिपोर्ट के बारे में, जिसको हम लोग गैप रिपोर्ट बोलते हैं। तो ग्लोबल एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी आज के टाइम पर इतनी तेज़ी से ग्रो नहीं हो रही है जितनी डिमांड है, ये यहाँ पे बोला गया था। यहाँ पे बात की गई है टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी के बारे में, टीएफपी जिसको ग्रोथ बोलते हैं हम लोग। टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी यहाँ पर क्या है, इसका मतलब कि आपने ये एक इंटरेक्शन होता है बिटवीन द एग्रीकल्चर इनपुट और आउटपुट, मतलब कि आपने इस लैंड के अंदर कितने आदमी लगाए और उस आदमी ने खेत के ऊपर काम करने के बाद कितना आउटपुट दिया, कितना प्रोडक्शन हम लोग को दिया है, कितनी फसलें उगाई हैं, इन दोनों के इंटरेक्शन को, रिलेशन को हम लोग बोलते हैं टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी। लेकिन यहाँ पर ये जो प्रोडक्टिविटी है आज के टाइम पर अच्छी नहीं है, मतलब हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो हो रहा है लेकिन इतना अच्छे से ग्रो नहीं हो रहा कि हमारे जो लोग हैं उनकी डिमांड को पूरा कर सके, वो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। उसके बाद आप देख पाओगे यही सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसके पीछे कुछ सजेशन दिया गया, सजेशन ये दिया गया कि अब आपको एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, एग्रीकल्चर रिसर्च के ऊपर काम करना पड़ेगा, साइंस और इन्फॉर्मेशन बेस्ड टेक्नोलॉजीज़ को और बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन का जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, लोगों के और थोड़ा सा नॉलेज प्रोवाइड करवानी पड़ेगी। तो ये हम लोग कर सकते हैं। भारत के अंदर भी बात करें तो भारत का एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत अच्छा चला है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन के टाइम में भी ग्रो हुआ है, लेकिन अभी यहाँ पर ग्रो होने का मतलब नहीं है, ग्रो होने का मतलब देखो अलग है, लेकिन फिर भी हमें काम करना पड़ेगा क्योंकि आने वाले टाइम पर और भी बहुत सारे क्राइसिस हम लोग फेस कर सकते हैं और इंडिया एक बार आप कह सकते हो कि और क्राइसिस आने वाले टाइम पर फेस कर सकता है। इस वजह से आज के टाइम पर हम लोगों को इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग एक रोल प्ले करना है। तो ये आप लोग देख पाओगे। अब यहाँ पर वीडियो को फटाफट पॉज करो, पॉज करने के बाद इन सारे क्विज को फटाफट सॉल्व करो। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कशन किया था डिक्लेरेशन ऑफ उइगर मुस्लिम्स को लेकर। तो यहाँ पर हाल ही में लगभग 43 कंट्रीज ने मिलकर एक डिक्लेरेशन साइन किया और चाइना से बोला कि चाइना के अंदर जो जिंजियांग वाला रीजन है वहाँ पर उइगर मुस्लिम रह, रहते हैं, उन उइगर मुस्लिम्स को प्रोटेक्शन दो, इनके जो ह्यूमन राइट्स हैं उनके रिस्पेक्ट करो, क्योंकि चाइना आज के टाइम पर वहाँ पर उसने बहुत सारा जीनोसाइड किया, बहुत सारे उइगर मुस्लिम्स को मारा है और आज के टाइम पर भी उइगर मुस्लिम्स के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। तो चाइना का मैप यह है और जिंजियांग वाला रीजन आपको ये वाला देखने को मिलेगा, यहीं पर ये उइगर मुस्लिम्स रहते हैं, ठीक है।
ये जो डिक्लेरेशन है इसको साइन किया गया था यूएस के थ्रू, और भी बहुत सारी कंट्रीज है उन्होंने साइन किया। चाइना को एक्यूज़ किया कि चाइना आज के टाइम पर ह्यूमन राइट वॉयलेशन कर रहा है, जो जिंजियांग वाले रीजन के अंदर उइगर मुस्लिम्स रह रहे हैं उनको परेशान कर रहा है, उनके साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, तो उनको रोकने के लिए यहाँ पर यह काम किया गया। चाइना बोलता है हम कोई अत्याचार वगैरह नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जिनकी जो थॉट है, जिनकी सोच है वो आतंकवादियों वाली है, उनके उनको लेकर बस हम टैकल कर रहे हैं। अब भारत का स्टैंड क्या है इसमें? भारत यहाँ पे बोलता है, भारत ने अपनी चुप्पी बना रखी है, भारत यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर उइगर क्राइसिस को लेकर नहीं बोलता है, ये आपको ध्यान रखना है। उइगर मुस्लिम्स आखिर हैं कौन? तो उइगर मुस्लिम्स यहाँ पर आज के टाइम पर Muslim minority Turkic ethnic group आपको देखने को मिलेगा। ये जो मुस्लिम्स हैं ये टर्की के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। उइगर मुस्लिम्स टर्की के साथ साथ बहुत सारे और भी रीजन के अंदर जैसे उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान के अंदर भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद आज के टाइम पर यहाँ पे बात की गई है कि उइगर मुस्लिम्स के ऊपर काफ़ी परेशानियाँ हो रही हैं, काफ़ी दिक्कतें ये लोग फेस कर रहे हैं, इनके लिए काम बनाए गए हैं, वहाँ पर इनको टॉर्चर किया जा रहा है, जीनोसाइड हुआ है, बहुत सारे लोगों को मारा गया है। और यहाँ पर आप कह सकते हो इसी चीज़ को देखते हुए चाइना काफ़ी परेशान भी है, ठीक है। मतलब चाइना को काफ़ी तक घसीटा भी जाता है इस चीज़ को देखते हुए कि चाइना वहाँ पर ये काम नहीं कर सकता। अब वे फॉरवर्ड क्या है? देखो वे फॉरवर्ड यही है कि सारी कंट्रीज़ मिलकर आएँ और सारी कंट्रीज़ मिलकर चाइना के ऊपर एक तरीके से जोर डालें कि चाइना यहाँ पर इस पूरे के पूरे ह्यूमन राइट वायलेशन को रोके। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था, टी एक्सपोर्ट्स लगातार डिक्लाइन हो रहा है, मतलब जो चाय की पत्ती है वो हम लोग यहाँ पर एक्सपोर्ट करते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन ये एक्सपोर्ट अभी कुछ टाइम पहले लगातार डिक्लाइन हुआ है। इस साल साल 2021 के अंदर जनवरी से लेकर जुलाई तक छः सात महीने के अंदर ये टी एक्सपोर्ट डिक्लाइन हुआ है, कम हुआ है। अगर आप एक डेटा देखोगे तो बोला गया जो टी एक्सपोर्ट्स है वो जनवरी से लेकर जुलाई तक का हमें सिर्फ और सिर्फ 100.78 मिलियन किलोग्राम्स देखने को मिला है। हालांकि इसको अगर हम 2020 से कंपेयर करें तो 117 मिलियन किलोग्राम्स तक हमने यहाँ पर एक्सपोर्ट किया था। तो अब की बार यहाँ पर जो एक्सपोर्ट है वो हमारा कम हुआ है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। अब एक्सपोर्ट क्यों कम हुआ, इसके पीछे का रीज़न है, पहला ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं, ईरान के ऊपर यूएस ने बहुत सारे सैंक्शन लगाए। अब इससे क्या लेना देना है, तो ईरान आज के टाइम पर बहुत बड़ा बायर है, ईरान सबसे ज़्यादा चाय की पत्ती खरीदता है भारत से। अब यहाँ पर उसके ऊपर सैंक्शन लगा दिए, अब वो किसी से कुछ खरीद नहीं पाएगा या हम लोग ईरान को नहीं बेच पाएंगे, तो इसकी वजह से क्या है, आप कह सकते हो इसकी वजह से हमारा जो एक्सपोर्ट है वो थोड़ा सा गिरा। उसके बाद अभी कोरोना के टाइम पर कंटेनर्स अवेलेबल नहीं रहे और उसकी वजह से भी यहाँ पर क्या है, कंटेनर अवेलेबल नहीं थे, क्योंकि होता क्या है, हम लोग किसी कंट्री में जहाज़ के थ्रू सामान भेजते हैं, सामान को कंटेनर में करके भेजते हैं, कंटेनर की शॉर्टेज हो गई थी, इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से यहाँ पर ये हम लोग को ये देखने को मिला कि जो एक्सपोर्ट है टी का वो कम हो गया है, ठीक है। उसके बाद और भी आज के टाइम पर बहुत सारी वैरायटीज़ आ चुकी हैं ग्लोबल मार्केट के अंदर। आप कह सकते हो जो कीनियन वैरायटी है, कीनिया वाले लोग, एक कीनियन टी आती है और श्रीलंकन चाय की पत्ती आती है, ये बहुत ही सस्ती है, तो लोग यहाँ पर सस्ता प्रेफर करना चाह रहे हैं, इसकी वजह से भी हमारा एक्सपोर्ट कम हुआ है। और उसके बाद एक और रीज़न यह है कि भारत के अंदर ही टी का कंजम्पशन बहुत हो जाता है, हम लोग जितना उगाते हैं उसका 80% खुद ही हम लोग यहाँ पर कंज्यूम कर लेते हैं और उसके बाद जो बचता है वो एक्सपोर्ट करते हैं, तो आप ये देख सकते हो। उसके बाद एक और रीज़न यह है कि पाकिस्तान के हमारे साथ, पाकिस्तान के साथ जो एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग वो भी रुक चुका है, क्योंकि पाकिस्तान को पहले हम चाय पत्ती एक्सपोर्ट करते थे, वो भी अभी रुक गई है रिलेशन खराब होने की वजह से, इसकी वजह से भी हमारा एक्सपोर्ट कम हुआ है। टी के बारे में एक दो बातें जान लो। जो ये टी है, जो चाय चाय है, ये एक तरीके से कौन से प्लांट से निकलती है, तो वो है कैमिला सेंसेस। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। दुनिया में सबसे ज़्यादा वाले पीने वाला ड्रिंक यहाँ पर ये चाय की पत्ती है, ठीक है, मतलब चाय है। और अब इंटरनेशनल टी डे को भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, आपको मालूम होगा 21 मई को हर साल इंटरनेशनल टी डे भी मनाते हैं। भारत के अंदर ये वाले रीजन्स हैं जहाँ पर चाय की पत्ती सबकी सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलती है। हिमाचल, उत्तरांचल, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, आसाम, तमिलनाडु, ये वाले एरियाज आपको देखने को मिल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था, चाइना ने नए बॉर्डर लॉ को पास किया है, आपको इसके बारे में मालूम होगा। नए बॉर्डर लॉ ये जो पास किए गए हैं, चाइना बोलता है कि हम अपने टेरिटरी को प्रोटेक्ट करेंगे। यहाँ पर चाइना ने यहाँ पर दो तीन चीज़ें बताई हैं। जो नए बॉर्डर लॉ पास किए हैं, इसमें पहली चीज़ ये बताई, चाइना अपनी सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी की प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर ये लॉ पास कर रहा है। उसके बाद चाइना की जो पीपल लिबरेशन आर्मी है वो बॉर्डर के पास आज के टाइम पर बढ़ जाएगी। चाइना अपने बॉर्डर के पास इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाला है, ऐसा यहाँ पर चाइना ने मेंशन किया। इससे यहाँ पर बहुत सारे देशों के साथ कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकते हैं, इनफैक्ट भारत के साथ। आप देख पाओगे यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है, फिर उसके बाद यहाँ पर भूटान वाला एरिया है। भूटान वाले के साथ यहाँ पर आप कह सकते हो चाइना बॉर्डर शेयर करता है, नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करता है, भारत के साथ बॉर्डर शेयर करता है। भारत के साथ इस वाले एरिया में तो कॉन्फ्लिक्ट चल ही रहे हैं, यहाँ पर भी चलते हैं, प्लस यहाँ पर भी आपको कॉन्फ्लिक्ट बहुत सारे देखने को मिलते हैं। तो अब यहाँ पर देखने की बात यह है कि जो कॉन्फ्लिक्ट है ये और ज़्यादा बढ़ सकते हैं, क्योंकि चाइना बॉर्डर के पास अपना इंफ्रास्ट्रक्चर और बढ़ाएगा, अपने जो आर्मीज़ है उनको और बढ़ाने वाला है। भूटान के पास यहाँ पर पूरा का पूरा एक गाँव बनाने वाला है, लोगों को बैठाने वाला है और उसके बाद अपने सोल्जर्स को दुबका सकता है। इसकी वजह से आने वाले टाइम पर रिलेशन और ज़्यादा भारत और चाइना के ख़राब हो सकते हैं, ये यहाँ पे बताया गया है। मैंने आपको बताया ना कि एक विलेज चाइना बना रहा है, कहाँ पर भूटान और जो चाइना का बॉर्डर है उस बॉर्डर पर यहाँ पर एक पूरा का पूरा गाँव बना रहा है। चाइना और भारत के बीच में ये सारे डिस्प्यूटेड एरियाज हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पर विवाद रहता है, फिर सेंट्रल सेक्टर में विवाद रहता है, ईस्टर्न सेक्टर के अंदर अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया के अंदर भी विवाद रहता है। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप करके। तो अभी हाल ही में क्या हुआ है, यूरोपियन यूनियन कंट्रीज ने भारत की रेपुटेशन खराब करने की कोशिश की है, ऐसी भारत बोलता है। क्योंकि यहाँ पर बोला कि यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के अंदर आ, बोला यह गया कि भारत ने इनको जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस पहुंचा दिया है, ऐसा चावल पहुंचा दिया है जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड मतलब इसमें दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के ऊपर अभी रिसर्च और एनालिसिस जारी है। बोला यह जाता है कि ये जो क्रॉप्स हैं ये कहीं ना कहीं हेल्थ के लिए सही नहीं है, ऐसी भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती हैं। तो अभी इनके ऊपर रिसर्च और एनालिसिस चल रहा है। तो अभी यहाँ पर इस जो यूरोपियन यूनियन है भारत के ऊपर इल्ज़ाम ये लगा रही है कि भारत ने यहाँ पर इसको एक्सपोर्ट किया है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर मैंने आपको जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में सिखाया था। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप यहाँ पर क्या होती हैं, उसके अंदर हम लोग आर्टिफिशियल जेनेटिक जेनेटिक्स को इंजेक्ट करते हैं। मतलब क्या है, मान लो एक क्रॉप ये है, ठीक है। अब या मान लो एक एक पर्टिकुलर एक क्रॉप ये है, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, इस क्रॉप के अंदर अलग से जो आर्टिफिशियल जीन्स होते हैं, जीन डीएनए आरएनए जो देखने को मिलते हैं, वही आर्टिफिशियल जीन्स को इंसर्ट कर देंगे। अब आर्टिफिशियल जीन डाले जाएंगे तो ये जो है एक नया टाइप के वैरायटी को, एक नए टाइप की वैरायटी को पैदा करके निकलेगा, ठीक है, एक नए टाइप की वैरायटी को पैदा कर देगा।
तो उसको हम लोग बोलते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, उसके अंदर मॉडिफिकेशन कर दिया है, ठीक है। तो आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा जानना जाना जाने वाला एक क्रॉप है जेनेटिकली मॉडिफाइड, वो है गोल्डन राइस। लेकिन ध्यान रखना, भारत के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, वो है बीटी कॉटन, जिसको भारत ने इजाज़त दे रखी है कि आप कमर्शियली कल्टीवेशन कर सकते हो। तो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट है, वो है बीटी कॉटन। बीटी कॉटन को जिस प्रकार से दिखाई पड़ता है, आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। आज के टाइम पर भारत के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि भारत यहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस को एक्सपोर्ट करता है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि भारत के ऊपर अभी सिर्फ और सिर्फ ट्रायल चल रहा है, हम लोग अभी सिर्फ काम कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने एक्सपोर्ट वगैरह नहीं किया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम राइस एक्सपोर्टर के बारे में मामले में बात करें तो भारत यहाँ पर दुनिया में आप कह सकते हो वर्ल्ड में टॉप पर आता है, जो कि राइस को एक्सपोर्ट करता है, चावल को एक्सपोर्ट करता है। ध्यान से सुनना, मैं सिंपल चावल की बात कर रहा हूँ, जेनेटिकली मॉडिफाइड चावल की बात नहीं कर रहा हूँ। तो राइस एक्सपोर्टर के अंदर भारत टॉप पर आता है और इसी की मदद से 2020 में भारत ने पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए कमाए थे हमने चावल को बेच बेच के। हमने यूएस को बेचा, वेस्ट एशियन नेशन को बेचा, यूके को बेचा, उसके बाद और भी छोटी मोटी कंट्रीज़ को भी बेचा है हमने, ठीक है। उसके बाद एक एक्सरसाइज चर्चा में थी कोंकण शक्ति 2021, ठीक है, आपको भी इसके बारे में मालूम होना चाहिए। इंडिया और यूके ने मिलकर इस कोंकण शक्ति 2021 को स्टार्ट किया था। ये पहली ट्राई सर्विस जॉइंट एक्सरसाइजेस के बारे में आपको ध्यान रखना है। और यूके के बारे में मैंने आपको बताया था यूके कौन सा एरिया है। यूके के अंदर आपको चार किंगडम देखने को मिलते हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड। देखो यूके अलग है, ग्रेट ब्रिटेन अलग है। यूके के अंदर चार किंगडम है, लेकिन ग्रेट ब्रिटेन के अंदर सिर्फ तीन किंगडम है, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब आगे बढ़ते हैं। देखो इंडिया और यूके के बीच में और भी बहुत सारी जॉइंट एक्सरसाइज होती हैं, वो कौन कौन सी होती हैं? एक होती है नेवी, नेवी के बीच में होती है कोंकण, एयरफोर्स के बीच में होती है इंद्रधनुष और मिलिट्री के बीच में होती है अजय वॉरियर। अजय वॉरियर भी हाल ही में हुई है, आपको मालूम होगा। ओके, और उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, इसकी अभी चौथी असेंबली हुई है और चौथी असेंबली के अंदर काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ। लगभग आप कह सकते हो काफ़ी सारी कंट्रीज, 108 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया, आपस में डिस्कशन किया। उससे पहले जान लो इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ की सरकारें मिलकर काम करती हैं इस बॉडी के अंदर, ठीक है। और इनका मेन काम है कि जो हम लोग सोलर पावर है उसका ज़्यादा इस्तेमाल कर सकें, ठीक है, सूर्य की एनर्जी का ज़्यादा इस्तेमाल कर सकें। उस वजह से भारत का एक प्रोजेक्ट है one sun one world one grid करके। भारत की यहाँ पर एक सोच है हमारे प्राइम मिनिस्टर की कि हम लोग आने वाले टाइम पर इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेंगे। इस प्रोजेक्ट को कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा? इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने का प्रोसेस ये है, मान लो यहाँ पर ये वर्ल्ड मैप है, इधर आपको जापान वगैरह वाला एरिया देखने को मिलेगा और सबसे पहले सूर्य कहाँ से निकलता है, इस वाले एरिया से निकलता है। सूर्य यहाँ से निकलेगा तो यहाँ पर धूप पड़नी चालू हो जाएगी। इसमें हम लोग सोलर पैनल्स लगा देंगे। अब सोलर पैनल्स यहाँ पर इस धूप से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करेंगे। लेकिन खास बात यह है, जब इधर सुबह हो रही होगी तो इधर हो रही होगी रात, ठीक है, यहाँ पर हो रही होगी रात। तो यहाँ पर क्या होता है कि सोलर एनर्जी, सोलर पावर को हम लोग कब इस्तेमाल कर सकते हैं, जब सूर्य की एनर्जी जनरेट हो रही हो।
ठीक है, जब यहाँ पर सूर्य अपनी रोशनी देगा तभी हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। दूसरी बात, इलेक्ट्रिसिटी को हम स्टोर करके रख नहीं सकते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इधर रात हो रही है, हमारा मकसद यह है कि हम लोग पूरे दुनिया में सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर सकें एक ही टाइम पर। तो वह कैसे करेंगे, यहाँ पर सोलर पैनल्स लगा दिए जाएंगे, यहाँ पर धूप निकल चुकी है, यहाँ पर धूप पड़ रही है, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बनना चालू हो जाएगी और इन्हीं सोलर पैनल से तार निकाले जाएंगे और यहाँ पर अंडर सी केबल्स निकाले जाएंगे। समुद्र के अंदर से केबल निकालने के बाद इन वाले सारे एरियाज को कनेक्ट कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा, यहाँ पर सुबह हो रही है, सुबह होने के बाद यहाँ तो बिजली मिल ही रही है, साथ ही साथ रात में इन लोगों को भी बिजली मिल रही है। अब आप कहोगे सोलर पैनल्स यहाँ पे लगा के इन वाले एरियाज को क्या फ़ायदा होगा, तो इनको भी फ़ायदा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी एक तरीके से आप कह सकते हो रात होगी, अब रात तो यहाँ पर भी होनी है, अब यहाँ पर रात होगी तो इधर सुबह हो जाएगी, अब जब इधर सुबह होगी तो यहाँ पर फिर से सोलर पैनल्स इधर भी लगा दिए जाएंगे और केबल को इधर कनेक्ट कर दिया जाएगा। तो इधर सुबह हो रही होगी तो सुबह में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, इधर तो यहाँ पर बिजली मिलेगी, साथ ही साथ रात में इधर भी मिलेगी। तो हम लोग एक ही टाइम पर सोलर एनर्जी का बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। इसको हम लोग बोलते हैं one sun one world one grid, जो कि मैंने आपको समझाया है। वीडियो को पॉज करो, फटाफट इन क्वेश्चन के आंसर देना चालू करो। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई नेट जीरो टारगेट के बारे में। तो अभी हाल ही में नेट जीरो टारगेट हमने देखा है, सऊदी अरेबिया ने अपना डिसाइड किया है कि हम लोग जो एमिशन है उसको कम से कम करेंगे, पोल्यूशन को कम से कम करेंगे, 2060 तक हम लोग इसको खत्म कर देंगे, ठीक है, ग्रीन हाउस एमिशन नहीं करेंगे, ऐसा बताया सऊदी अरेबिया ने। यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई हैं Saudi Arabia Saudi green initiative forum के तौर पर, ठीक है। तो यहाँ पर पोल्यूशन को कम करने की बात की है। तो सऊदी अरेबिया का मैप आप लोग देख सकते हो, ये मैप है, इसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज है, ऊपर जॉर्डन है, इधर इराक है, नीचे यूएई हो गया, इधर ओमान हो गया, इधर यमन हो गया। ओके, उसके बाद सऊदी अरेबिया का मेन टारगेट क्या है, तो यहाँ पर सऊदी अरेबिया का मेन टारगेट यह है कि 2060 तक क्या करें, नेट जीरो एमिशन की तरफ बढ़ें। साथ ही साथ सऊदी अरेबिया ने बोला है कि हम लोग यूएसए और एक तरीके से यूरोपियन यूनियन को भी ज्वाइन करेंगे। यूएसए और यूरोपियन यूनियन ने भी डिसाइड किया है कि हम लोग ग्लोबल मीथेन प्लेज लेंगे, मतलब कि जो मीथेन है, एक ग्रीन हाउस गैस है, उसको कम से कम करेंगे, हम लोग यहाँ पर पोल्यूशन को कम करेंगे। तो सऊदी अरेबिया यहाँ पर इन दोनों कंट्रीज को भी ज्वाइन करने वाला है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। उसके बाद यहाँ पर नेट जीरो का मतलब क्या होता है, कार्बन न्यूट्रलिटी, मतलब कि पोल्यूशन को बिल्कुल जीरो कर देना, उसको हम लोग बोलते हैं नेट जीरो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको नेट जीरो के बारे में बताया। और यहाँ पर क्या है, इंडिया का केस के अगर हम डिस्कस करें तो इंडिया भी आज के टाइम पर चौथा लार्जेस्ट एमिटर है पोल्यूशन करने के मामले में। चाइना, यूएस, यूरोपियन यूनियन के बाद भारत भी आता है। भारत के अंदर भी पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। आज के टाइम पर भारत पोल्यूशन को कम करने की पूरी कोशिश कर रहा है। भारत ने अब 2030 तक टारगेट रखा है कि हम लोग 175 गीगावाट तक की रिन्यूएबल एनर्जी को डेवलप करेंगे, यानी कि जो विंड से निकल कर आए, सोलर एनर्जी से निकल कर आए, तो हम लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। एक रिसेंट रिपोर्ट ने बताया यह भी था कि भारत का टारगेट जो है 2070 तक होने वाला है नेट जीरो टारगेट, और 2040 तक, 2040 तक हम लोग पोल्यूशन खूब दबाकर करेंगे, पीक पर होगा पोल्यूशन, लेकिन उसके बाद घटना चालू हो जाएगा, क्योंकि हम लोग एक डेवलपिंग कंट्री है, हम लोग को डेवलप्ड कंट्री बनने में हम लोग को पोल्यूशन करना करना ही पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है fighting drug addiction. Drug addiction को यहाँ पर फाइट करने के लिए भारत के अंदर क्या क्या इनिशिएटिव है उसको लेकर चर्चा की गई है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे, सबसे पहली बात यहाँ पर एक बॉडी के बारे में जान लेना, national fund to control drug, ये कौन सी बॉडी है?
एक तरीके से यहाँ पर ये फंड अनाउंस किया जाता है। ये जो पैसा है लगभग तेईस करोड़ रुपए इस, इस बॉडी ने अनाउंस किया था और ये पैसा लगाया जाएगा ताकि भारत के अंदर जो ये ड्रग्स एडिक्शन है, लोगों के अंदर ड्रग का एडिक्शन है, उसको रोका जा सके। आज के टाइम पर ड्रग एडिक्शन भारत के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। उसके पीछे का रीज़न है कि भारत यहाँ पर एक सैंडविच की तरह है। भारत दो एरिया के बीच में आता है, गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रीसेंट के बीच में आता है। गोल्डन ट्रायंगल कौन सा है? तो गोल्डन ट्रायंगल ये वाला एरिया है, गोल्डन क्रीसेंट ये वाला एरिया है। गोल्डन क्रीसेंट के अंदर चार कंट्रीज हैं, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, सॉरी तीन कंट्रीज हैं। ट्रायंगल के अंदर चार कंट्रीज है, वियतनाम, लाओस, थाईलैंड और बर्मा। उसके बीच में आप देख पाओगे भारत पड़ता है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है जो ये तीन कंट्रीज और ये जो चार कंट्रीज हैं, इन सभी जगह पर ड्रग्स का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है ड्रग्स को, और इसकी वजह से भारत बीच में अनफॉर्चुनेटली स्टैंड करता है। और यहाँ पर भी क्या होता है, ड्रग्स की सप्लाई हो जाती है। और एनसीबी के थ्रू बताया गया कि लगभग साल 2020 में 59,806 केसेस ऐसे निकले थे जो कि एनडीपीएस एक्ट के अंदर में लगाए गए हैं, narcotics drug psychotropic substances act के अंदर लॉन्च करे गए। इसको क्यों, इसका लॉन्च करने का मतलब यह है कि मतलब इतने लोगों ने ड्रग्स लिया था, ठीक है, ये आप देख पाओगे। उसके बाद यहाँ पर इसी प्रकार से और भी रिपोर्ट्स बताती हैं कि साल 2019 के अंदर भी ड्रग्स का जो कंजम्पशन है वो काफ़ी बड़ा था, बहुत सारे लोगों ने ड्रग्स कंज्यूम किया था, ठीक है, ये आप देख पाओगे, ये यहाँ पर बताया गया। उसके बाद भारत आज के टाइम पर बहुत सारी इंटरनेशनल कन्वेंशन के साथ साइन कर रखा है कि हम लोग ड्रग्स को रोकने के लिए काम करते हैं, और भारत की मदद यहाँ पर बहुत सारी इंटरनेशनल कन्वेंशन भी काम करते हैं। ये इंटरनेशनल कन्वेंशन का नाम है, इनके बारे में ध्यान रख सकते हो। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था Ayushman Bharat health infrastructure mission. यहाँ पे इस मिशन को हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया था। यहाँ पे फोकस ये रखा गया है लोगों की हेल्थ को डेवलप किया जाएगा, हमारे कंट्री का जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप किया जाएगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने यहाँ पर हमें बता दिया कि हमें हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने की ज़रूरत है। बोला यह गया कि हम लोग लगभग 17,788 रूरल हेल्थ और वेलनेस सेंटर को बनाएंगे। उसके बाद बहुत सारे राज्यों के अंदर फोकस करने वाले हैं, डिस्ट्रिक्ट्स में फोकस करने वाले हैं। 11,024 अर्बन हेल्थ और वेलनेस सेंटर बनाने वाले हैं जो कि लोगों की केयर के ऊपर काम करेंगे, लोगों को एक केयर प्रोवाइड करवाने वाले हैं, ठीक है। तो मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि हम लोग अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सकें और लोगों को एक अच्छा सा हेल्थ केयर दे सकें, ठीक है। उसके बाद भारत और भी बहुत सारे इनिशिएटिव लेकर चलता है लोगों की हेल्थ को डेवलप करने के लिए, जैसे पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत स्कीम, पीएम मंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, जन जन औषधि योजना, ठीक है, ये सारे स्कीम्स हैं। उसके बाद आते हैं एक अगले आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर बात की गई है ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना के बारे में, एक नई प्रकार की प्रजाति मिली है। Indian Express ने यहाँ पर इस आर्टिकल को कवर किया था। तो हाल ही में साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है एक नई प्रकार की प्रजाति को। ये जो प्रजाति है वो बीटल की प्रजाति है, ठीक है। बीटल क्या होता है? तो बीटल इसी को हम लोग इसी इंसेक्ट को बोलते हैं बीटल, ठीक है। यह है बीटल। इसकी एक नई प्रजाति मिली है, क्या, क्या नाम है? ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना। इसके बारे में ध्यान रखना। तो ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना इसका साइंटिफिक नेम है। कोरोना के नाम पर इसका नाम रखा गया है, क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से पहले इसके ऊपर रिसर्च और एनालिसिस चल रहा था। पंद्रह साल से हम लोग इसके ऊपर स्टडी कर रहे हैं। कोरोना के टाइम से, कोरोना की वजह से इसकी स्टडीज़ और ज़्यादा डिले हो चुकी हैं, देरी हो चुकी है उसमें, इस वजह से इसको नाम दिया गया ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना। इसके बारे में ध्यान रखना। दूसरा क्वेश्चन, ये पाई कहाँ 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 पे गई है? तो इंडोनेशिया के अंदर एक आइलैंड है सुलावेसी आइलैंड, ये वाले आइलैंड, यहाँ पर यहाँ पर ये ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना डिस्कवर किया गया है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था सक्षम सेंटर। तो यहाँ पर भारत ने बहुत सारे सक्षम सेंटर को एस्टेब्लिश किया है एक स्कीम के अंडर में। वो कौन सी स्कीम है? वो है दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। इस स्कीम के अंडर में, इस मिशन के अंडर में अभी बहुत सारे, लगभग आप कह सकते हो 152 सक्षम सेंटर्स को लॉन्च किया गया है। नाउ सक्षम सेंटर्स क्या करेंगे, ये एक तरीके से यहाँ पर ये वन स्टॉप सोल्यूशन होने वाला है। हाँ, ये लोग जो सेंटर होंगे ये फाइनेंशियल लिटरेसी देंगे, लोगों को सर्विस डिलीवरी के बारे में सिखाएंगे, फाइनेंशियल बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी एजुकेशन प्रोवाइड करवाएंगे, फाइनेंशियल सर्विस देंगे, चाहे वो उधार की हो, इंश्योरेंस की सर्विस हो, पेंशन की सर्विस हो, ये सारी सर्विसेज यहाँ पर दी जाने वाली हैं। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसी प्रकार से ये एक मिशन है जिसके अंडर में सक्षम सेंटर्स को बनाया गया, वो मिशन का नाम है दीनदयाल अंत्योदय योजना, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये भी एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, केंद्र सरकार की स्कीम है और इसका मेन फोकस भी है ये जो गरीबी है उसको कम से कम करने का यहाँ पर ये फोकस रखती है। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था Indian railway to be net zero emitter, यानी कि 2030 तक भारतीय रेलवे ने डिसाइड किया है कि हम लोग नेट जीरो एमिटर बनेंगे, पोल्यूशन को कम से कम करेंगे, एक तरीके से जीरो कर देंगे अपने पोल्यूशन को। वो कैसे किया जाएगा, तो उससे पहले आप लोग पहले इंडियन रेलवेज के बारे में जान लो। इंडियन रेलवेज आज के टाइम पर दुनिया भर का चौथा लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क देखने को मिलेगा। डेली बेसिस पर लगभग 24 मिलियन पैसेंजर सफ़र करते हैं और 13,000 ट्रेन डेली बेसिस पर चलती हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हो ये इंडियन रेलवे चलता हुआ नजर आता है और इसी की वजह से यहाँ पर क्या है, इसका जो एमिशन है, पोल्यूशन भी काफ़ी हद तक ये प्रोड्यूस करती है, ऐसा बताया जाता है। अब यहाँ पर पोल्यूशन को कम करने के लिए भारत बहुत सारे इनिशिएटिव लेने वाला है, जैसे कि पूरा इलेक्ट्रिफिकेशन करेगा, पूरा हम लोग बिजली के माध्यम से चलाएंगे और बिजली हम लोग सोलर एनर्जी से डेवलप करेंगे, विंड एनर्जी से डेवलप करेंगे, ठीक है। तो इससे पोल्यूशन कम होगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। बहुत सारे रेलवे स्टेशन पर हम लोग सोलर पैनल्स लगा रहे हैं, लगभग 960 स्टेशन के ऊपर सोलर पैनल्स ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिए गए हैं और बहुत सारे एरियाज में सोलर पैनल्स लगाए जा रहे हैं। आप सोलर पैनल्स की मदद से इलेक्ट्रिसिटी को डेवलप करेंगे और इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से हम लोग ट्रेन को चलाने वाले हैं। उसके बाद नेट जीरो एमिशन का मतलब क्या है, वही मतलब है जो कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, पोल्यूशन को बिल्कुल जीरो कर देना, तो इसी के ऊपर फोकस रखने वाले हैं हम लोग, ठीक है। और उसके बाद आज के टाइम पर भूटान एक ऐसी कंट्री है जो कि कार्बन नेगेटिव चलता है, इकलौती कंट्री है जहां पर कार्बन बहुत कम है। कार्बन जितना प्रोड्यूस कर रहे हैं उससे ज़्यादा ये लोग एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। हम लोग को भी यहाँ पर ऐसा ही बनना है, इसके ऊपर फोकस करना है। ओके, आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर वीडियो को पॉज करो फटाफट, यहाँ पर इन क्विज का भी आपको आंसर्स देने हैं। तो आई होप अब गाइस आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन था, हमने डिस्कस कर लिया है। अब आपको मालूम होगा जो सैटरडे वाले आर्टिकल्स थे वो हमने डिस्कस नहीं किए हैं, क्योंकि होता क्या है सैटरडे का जो रिवीजन है वो हम लोग कल भी करेंगे मंडे में, ठीक है। मंडे में जब हम लोग आर्टिकल डिस्कस करते हैं तो अपना रिविजन करते हैं, तो सैटरडे का रिविजन आपका कल भी होने वाला ही है। तो हमने सारा अभी तक जितना भी हमने डिस्कशन किया था उस सब का रिविजन कर लिया है। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।